हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं, आज हम जानते हैं दोस्तों एक राम कथा के बारे में कि राम की कहानी परिवार में जीने का क्या महत्व सिखाती है, परिवार को हम संस्कारी कैसे बनाएं। दोस्तों, राम की कहानी में परिवार का क्या महत्व है। राम की कहानी एक ऐसी कहानी है दोस्तों जो हमें जीना सिखाती है कि हमें क्या करना चाहिए। दोस्तों, आजकल परिवारों को ये जानना जरूरी है कि ये परिवार बचेंगे कैसे। परिवार चलाने वाले लोग, गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर, इन सब पर दोस्तों हमें लगाम रखनी चाहिए। बहुत आवश्यक है कि इन सभी पर लगाम हो, इन सब पर भी हमारी दृष्टि हो। दोस्तों, जिस घर के बुजुर्ग ठीक ना हो वहाँ बच्चों को समझदारी दिखानी चाहिए और जिस घर के बच्चे अच्छे ना हो वहाँ बुजुर्गों को समझदारी दिखानी चाहिए। दोस्तों, राम की कहानी यही सिखाती है कि किसी एक महल में एक बाहर वाली मंथरा निकल जाए तो कितना दुख प्राप्त होता है और किसी एक घर में यदि एक राम निकल जाए तो कितना सुख प्राप्त होता है। दोस्तों, राजा दशरथ ने राम से ये तक कहा कि तेरी छोटी माँ मुझसे गलत कार्य करवा रही है बेटा, तू इस समय सेनापति है, सेना तेरे पास है, तू मुझे जेल में डाल दे तो मेरा वचन भी भंग नहीं हुआ और तेरा राज्याभिषेक भी हो जाएगा और मैं आराम से जेल में रह लूँगा, पर तुझे अपने राज्य से निष्कासित नहीं कर सकता। दोस्तों, लक्ष्मण भी राम से कहते हैं कि भैया, ये तीर कंधे पर लटकाए हुए फिर रहे हो, घर पर अत्याचार हो रहा है और आप चुप बैठे हो, अत्याचार सहना भी तो गलत है, तीर उठाते क्यों नहीं हो। इस पर दोस्तों राम कितनी सुंदर बात कहते हैं कि किस पर तीर चलाऊं भैया लक्ष्मण, किस पर तीर चलाऊं, जिस माँ ने मुझे खिला पिला के पाला पोसा, या उस पिता पर जिसने मुझे इतना बड़ा किया और मुझे गुरुकुल में शिक्षा ग्रहण करवाई, मुझे जीना सिखाया, या इस भरत पर जो निष्पाप है, जो ननिहाल गया हुआ है, उसको पता भी नहीं है कि उसकी माँ ने क्या वचन मांग लिए, किस पर तीर चलाऊं, अपने परिवार को कैसे मारूं। इससे तो अच्छा है लक्ष्मण कि मैं वनवास को ही खुशी खुशी चला जाऊं।
देखा दोस्तों आप सबने, दोस्तों परायों से तो लड़ा जाता है पर अपनों से नहीं। दोस्तों राम को रावण की बहन शूर्पणखा जब प्रस्ताव देती है कि जंगल है कौन देखेगा, मुझसे विवाह कर लो। इस पर राम कहते हैं कि माता मेरा विवाह तो पहले ही हो चुका है, ये मेरी धर्मपत्नी है। तब शूर्पणखा लक्ष्मण की ओर बढ़ती है तो इस पर लक्ष्मण भी मना करते हैं। तब वो सीता माता को चोट पहुंचाने की कोशिश करती है, तब लक्ष्मण तीर से उसके नाक कान काटते हैं। तो आगे तो आप सबको पता है दोस्तों कि उनको रावण के गुस्से का सामना करना पड़ता है। दोस्तों ये राम है, ये भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम है, जो जंगल में भी मिले इस अश्लील इस अश्लील प्रेम को भी ठुकरा देते हैं। और एक रावण है जो पंच कन्याओं में पूजित माता मंदोदरी का पति होने के बावजूद भी सिर्फ इतना सुनकर कि जंगल में दो पुरुष आए हुए हैं, उनके साथ उनकी पत्नी सीता बहुत सुंदर है और उसके पीछे लग जाता है। तो ये परिवार के संस्कार ही सिखाते हैं दोस्तों। उसके कुल का नाश हो जाता है, रावण के कुल का, उसकी कई पीढ़ियां नष्ट हो जाती है रावण की। दोस्तों जिसमें आप दूसरों में ईश्वर देखना शुरू कर देंगे ना, उसमें ईर्ष्या, बेईमानी, कुंठा अपने आप ही विलोप हो जाएगी। थोड़ा सा हमें संस्कारी होना जरूरी है, हमारे अंदर थोड़ा संस्कार होने बहुत जरूरी है, जिससे हमें अच्छे बुरे का ज्ञान प्राप्त हो। पता है दोस्तों ये पृथ्वी आज तक क्यों टिकी हुई है, ये पाताल क्यों नहीं पहुंची? क्योंकि इसमें अच्छे लोगों का प्रतिशत ज्यादा है, साधु सन्यासियों का प्रतिशत ज्यादा है और बुरे लोगों का कम है, इसीलिए आज तक ये हमारी पृथ्वी यहाँ पर टिकी हुई है। दोस्तों राम से सब छीना पर बाद में राम को सब कुछ मिला। बस समय का खेल है दोस्तों। दोस्तों अनुभव से ही जिंदगी जीती है, जीती जाती है। दोस्तों जामवंत इतना समझदार बुजुर्ग था सब बानरों में, जिसने हनुमान को शक्तियां याद दिलाई और समझाया कि आप तो सिंधु पार करके जा ही सकते हो। दोस्तों हर एक घर में एक बुजुर्ग, एक ईमानदार जामवंत होना बहुत जरूरी है, जो कि अपने बच्चों को सही रास्ता दिखाए। जैसे कि जामवंत ने, वो बुजुर्ग था और उसने हनुमान को सही रास्ता लंका में जाने के लिए समझाया।
तो ऐसे थे जामवंत जी, जिन्होंने बहुत सही रास्ता लंका में जाने के लिए हनुमान जी को दिखाया। दोस्तों, रावण ने तो अहंकार में अपने वंश का ही नाश कर दिया। दोस्तों, जब कौशल्या माता जागती है तो देखती है कि ऊपर कोई घूम रही है। उन्होंने सोचा कोई दासी होगी, लेकिन जब कौशल्या माता ऊपर जाती है तो देखती है कि मांडवी भरत की पत्नी घूम रही है। तब माता पूछती है कि मांडवी, आप सोई नहीं? तब मांडवी कहती है कि कैसे सो जाऊँ माता, अभी तक मेरे पति देव भरत वहाँ कुटिया में उनका दीपक जल रहा है, तो उनसे पहले मैं कैसे सो जाऊँ? तो ऐसे थे भरत और मांडवी। भैया भाभी हो तो भरत मांडवी जैसे हो, लक्ष्मण उर्मिला जैसे हो। दोस्तों, जब मंदोदरी के पास रावण आते हैं कि सीता तो मेरी तरफ देखती तक नहीं है, तब मंदोदरी कहती है कि आप तो मायावी हो, आप राम का ही रूप धर लो। ऐसे कहना तो नहीं चाहिए, ये गलत बात है, पर यदि आप सीता को उठाकर ले ही आए हो तो आप राम का रूप धर के देख लो। इस पर दोस्तों रावण फुट फुट कर रोने लगता है कि जब मैं राम का रूप धरता हूँ मंदोदरी, तो पता है मुझे तुम्हारे सिवा और सभी स्त्री में अपनी माँ और बहन का ही रूप दिखाई देता है। दोस्तों, ऐसा था श्री राम भगवान का स्वरूप, तभी तो उनको मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम कहते हैं, जो अपनी पत्नी के अलावा सभी स्त्री को माँ बहन की दृष्टि से देखते थे, और देखना भी चाहिए दोस्तों। एक सीता माता है दोस्तों, सीता का भी पता है दोस्तों, एक भाई था। जब अशोक वाटिका में माता बैठी होती है तो रावण आता है कि मेरी बात मान ले, वरना मैं तुझे मार डालूंगा। तब सीता माता वहां पेड़ के नीचे से एक तिनका उठाकर रावण को दिखाती है कि मूर्ख, तू कैसी मूर्खतापूर्ण बातें कर रहा है, तू मुझे छुएगा, पहले इस तिनके इस मेरे भाई को तो छू ले। दोस्तों, सीता माता भूमि से पैदा हुई है और तिनका भी भूमि से पैदा हुआ है, इसलिए सीता माता तिनके को अपना भाई कहती है कि अरे दुष्ट, पहले मेरे इस तिनके इस भाई से तो निपट ले, पति से तो तू बाद में निपटना, जब आएंगे तब। लेकिन इस पर रावण बहुत डर जाता है दोस्तों, क्योंकि वो एक तिनका भी पार नहीं कर सकता, सीता माता के भाई को नहीं छू सकता। दोस्तों, एक स्त्री अपने पति के साथ भी इतनी सुरक्षित महसूस नहीं करती जितनी वो अपने भाई के साथ सुरक्षित महसूस करती है। दोस्तों, सबसे पहला रिश्ता इस पृथ्वी पर पति से पहले भाई से होता है, इसलिए भाई बहन का रिश्ता बहुत ही पवित्र माना जाता है। इसीलिए तो भैया दूज पे और राखी पे भाई बहन का ये त्योहार भी मनाया जाता है। दोस्तों, ये राम कथा में जो एक एक पात्र है ना दोस्तों, ये परिवार में जीना सिखाते हैं, त्याग करने की भावना सिखाते हैं कि हमारे को कैसे जीना है। रामायण हमें यही सिखाती है। तो आशा करती हूँ आप सबको पसंद आया होगा। Please subscribe my channel. Thank you. जय सिया राम।